नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको दुनिया के सबसे महेंगे पलो के बारे में बताऊंगा, जिने देखके आप सभी के मूँ में पानी आ जाएगा, और सोचने वाली बात ये है कि इन पलो में ऐसा तो क्या है कि ये इतने महेंगे बिखते हैं, तो देर ना करते हुए वीड आती और बेचती है, ये स्टॉबरीज सारी एक तरह की दिखती हैं, जिस कारण इने क्वीन आफ स्टॉबरीज भी कहा जाता है, सैंबिक्या क्वीन स्टॉबरी के प्रतेक बॉक्स में 12 स्टॉबरीज होती हैं, जो 85 अमेरिकी डॉलर यानि की 6000 रुपे खर्च करने पड़े डेकोपॉन संत्रा, डेकोपॉन संत्रे के एक बॉक्स में 6 संत्रों की कीमत 80 अमेरिकी डॉलर जो की 6000 रुपे होती है, ये संत्रा जापान में उगाया जाता है और ये दुनिया में सबसे मीठा संत्रा होने के लिए जाना जाता है, डेकोपॉन संत्रा साधारन संत्रे से इस्से पर एक उब्रा सा हिस्सा होता है जो इसकी पहचान है डेकोफॉन संत्रा विटामिन सी से भरपूर होता है जो शरीर के लिए काफी फायदेमंद है स्क्वेर वाटरमेलन जापान के चौक और आकार के तर्बूज एक लंबे समय से विदेशों में बिखते आए हैं ये एक तर्बूज 200 अमेरिकी डॉलर यानि की 14,500 रुपय में बिखते हैं कई बार तो इनकी कीमत 50,000 तक चली जाती है गर्मी में बड़ी राहत देने वाला तर्बूज अपनी कीमत से आपके पसीने छुड़वा सकता है इस तरह के स्क्वेर तर्बूज जापान के बाजारों में केवल बेचे ही नहीं जाते हैं बलकि अमेरिका में भी निरियात किये जाते हैं आला कि अमेरिकी लोग इन्हें खाने के बजाए उत्सुकता के लिए खरीतते हैं Sakaiichi Save एक Sakaiichi Save का वजन एक किलो तक हो सकता है जो जापान में उगाया और पिर पूरी दुनिया में भेजा जाने वाला ये एक Save 21 अमेरिकी डॉलर यानि की 1500 रुपए में बिखता है Sakaiichi Save में Sakaiichi का अर्थ दुनिया में नंबर एक होता है इन्हें इतना बड़ा बनाने के लिए प्रकरती से थोड़ी छेड़ चार की जाती है ऐसा कहा जाता है कि इन सेबों के परागन के दौरान इंसानों द्वारा साहेता की जाती है और इन सेबों के पक जाने के बाद इन्हें हाइडरो मेल्ट से धोया जाता है किसी भी शती से बचाने और ताजगी को बनाए रखने के लिए इन्हें हातों से पैक किया जाता है बुद्धा शेप नासपाती बुद्धा के आकार की नाशपाती चीन की देन है जो जनी टू दा वेस्ट उपन्यास से प्रेरित होकर एक बाग के मालिक जियांग जांग ने बुद्धा के आकार के साचे में नासपाती को उगाया और उन्हें यूरोप में निर्यात किया बुद्धा के आकार की एक नाशपाती 9 अमेरिकी डॉलर यानि की करीबन 600 से 700 भारती रुपए में बिखती हैं जो इसे दुनिया के सबसे महेंगे फलों में से एक बनाता है ये फल आसानी से उपलब्द नहीं है और इसे चीन के लोग एक जादूई फल के रूप में भी मानते हैं तो ये था आज का वीडियो दोस्तों ये वीडियो काफी महनत के बाद बना है जिसके लिए एक लाइक तो बनता है और सब्सक्राइब बटन को प्रेस करना मत भुलिएगा धन्यवाद